Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सातवाहन शासक वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी तथा यज्ञश्री शातकर्णी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, हमने पहले भी मौर्य वंश, शुंग वंश, कण्व वंश और सातवाहन वंश से संबंधित जानकारी प्राप्त की थी। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि जो भी वीडियो हम लोग बना रहे हैं वो सारे के सारे इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्जाम्स लगते हैं उनसे संबंधित महत्वपूर्ण नोट्स हैं। तो देखिएगा, पढ़ते हैं वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी और यज्ञश्री शातकर्णी के बारे में। सबसे पहले पढ़ते हैं वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी, जो 130 से एक सौ चौवन ईस्वी में शासक बना था। वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी गौतमी पुत्र शातकर्णी का पुत्र था। पुराणों में इसे पुलोमा कहा गया है। तो गौतमी पुत्र शातकर्णी के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं और पुराणों में वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी को पुलोमा कहा गया है। यूनानी इतिहासकार टोलेमी ने ज्योग्राफी में सीरोपेरीमेओस कहा है। इसके साथ ही टोलेमी ने पुलुमावी को ओज्जैने अर्थात उज्जैन का शासक भी माना है। पुलुमावी कार-, कार्दमक अर्थात शकवंशी दो शासकों चष्टन तथा रुद्रदामन का समकालीन था। वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी की उपलब्धियों का वर्णन कान्हेरी अभिलेख महाराष्ट्र से मिला है से मिलता है, जिसमें यह दावा करता है कि शक शासक रुद्रदामन को पराजित कर उसकी पुत्री से विवाह किया। वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी के समय अमरावती स्तूप का निर्माण हुआ था। अमरावती से प्राप्त अभिलेख में एकमात्र सातवाहन शासक के रूप में वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी का उल्लेख मिलता है। महाक्षत्रप रुद्रदामन अपने गिरनार लेख में दक्षिणापथ के स्वामी शातकर्णी को दो बार पराजित करने का दावा करता है। यह राजा पुलुमावी ही था। पुलुमावी अकेला ही एक शासक है जिसका अमरावती से प्राप्त एक लेख में हुआ है। अमरावती से एक लेख प्राप्त हुआ है। पुलुमावी को दक्षिणा पथेश्वर कहा गया है। इतिहासकारों का मानना है कि इसी शासक के समय में सातवाहनों ने आंध्र क्षेत्र को जीता था, अतः इसे आंध्र क्षेत्र का प्रथम सातवाहन शासक कहते हैं। इससे पहले किसी सातवाहनों ने इस क्षेत्र को नहीं जीता था। कुछ सिक्कों पर दो पतवारों वाली नाव का चित्र मिलता है। यह चित्र सातवाहनों की नौसे-, नौ शक्ति के पर्याप्त विकसित होने का प्रमाण है। अब देखिएगा महत्वपूर्ण तथ्य इससे संबंधित। अपने शासनकाल, अपने शासनकाल के दौरान क्षत्रप ने नद्र-, नर्मदा की भूमि उत्तर और उत्तरी कोंकण में ले ली। पुलुमावी और रुद्रदामन जो उद्दे-, उज्जैन के क्षत्रप थे के बीच दो बार युद्ध हुआ।
इन दोनों युद्धों में रुद्रदामन ने वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी को हराया। पुराणों में उनका नाम पुलोमा सातकर्णी और टोलेमी के विवरण में सीरोपेलिमेओस के रूप में मिलता है। उसने भी महाराजा और दक्षिणापथेश्वर की उपाधि धारण की, जिसका उल्लेख अमरावती लेख में मिलता है। आंध्र प्रदेश पर विजय प्राप्त करने के बाद इसे प्रथम आंध्र सम्राट कहा गया है। किसे? वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी को। अब देखिएगा सातवाहन वंश का अंतिम शासक यज्ञश्री शातकर्णी, जो अंतिम शक्तिशाली शासक था सातवाहन वंश का, वह था यज्ञश्री शातकर्णी, जो 174 से 200 ईस्वी में हुआ था। सातवाहन शासक वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी, तो वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी के बारे में भी हम पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। के बाद सातवाहनों की शक्ति निर्बल पड़ गई। उसके बाद पुराणों की सूची के अनुसार शिवश्री शातकर्णी तथा शिव स्कंद शातकर्णी राजा हुए, जिनके शासनकाल की किसी महत्वपूर्ण घटना के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं है। यज्ञश्री शातकर्णी सातवाहन वंश का अंतिम शासक था। इसका शासनकाल व्यापार वाणिज्य के विकास के लिए जाना जाता है, जिसकी पुष्टि उसके सिक्कों पर प्राप्त जहाज के चित्रों से होती है। यज्ञश्री शातकर्णी ने शकों को एक बार फिर से पराजित किया तथा अपरांत पश्चिमी भारत के कुछ भाग एवं नर्मदा घाटी पर अपना अधिकार कर लिया। आंध्र के गुंटूर जिले में उसके शासनकाल के 27वें वर्ष का एक लेख मिलता है, जिससे पता चलता है कि उसने पूर्वी तथा पश्चिमी दक्षिण के ऊपर शासन किया था। नासिक तथा कन्हेरी से उसके शासनकाल के क्रमशः सातवें तथा सोलहवें वर्ष के लेख मिलते हैं। गुजरात, काठियावाड़, मालवा, मध्य प्रदेश तथा आंध्र प्रदेश से उसके चांदी के बहुसंख्यक सिक्के प्राप्त होते हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने यज्ञश्री शातकर्णी तथा वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी सभी के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं और इससे पहले हमने वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी के बारे में पढ़ा और पहले भी हम ये सब पढ़ चुके हैं। तो आप हमारे वीडियोज़ को अच्छे से देखिएगा, समझिए समझिएगा, क्योंकि ये वीडियोज़ एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है, बार-बार हम ये बोलते हैं आपको, तो आपको करना भी चाहिए ये काम, ठीक है। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।